ओम शांति। मैं डॉक्टर Sachin Parab मुंबई से बोल रहा हूँ। स्वास्थ्य के ऊपर जो श्रृंखला हम ले रहे हैं, इसमें हमने संपूर्ण स्वास्थ्य क्या है, शारीरिक और मानसिक स्वास्थ्य के बारे में देखा। आज हम बहुत कॉमन जो मानसिक बीमारी है, जिसको लोग ऐसे ही कॉमनली यूज़ कर देते हैं, उसके बारे में देखने वाले हैं। और वो बीमारी है चिंता की बीमारी, या जिसको अंग्रेज़ी में एंग्जाइटी कहते हैं। अभी चिंता करना और चिंता की बीमारी होना, ये दोनों अलग-अलग बातें हैं। हम सबके जीवन में जब परिस्थिति आती है तो बहुत सारे लोग चिंता करते हैं, क्योंकि उसके लिए उनको तैयारी करना पड़ता है कि आगे क्या करे। जब बहुत डिफ़िकल्ट सिचुएशन आती है, जैसे स्टेज पे भाषण करना भी चिंता का विषय बन सकता है। हम डॉक्टर्स हैं तो हम इमरजेंसी में ड्यूटी करते हैं तो चिंता का विषय हो सकता है। शादी की तैयारी करना भी चिंता का विषय हो सकता है। तो चिंता सभी करते हैं, लेकिन चिंता की बीमारी होना ये टोटली अलग है। थोड़े समय के लिए चिंता करके हम उसमें से, जब परिस्थिति ठीक हो जाती है, हम उसमें से बाहर आते हैं। लेकिन चिंता की बीमारी ये लंबे समय तक रहती है। तो मैं यहाँ पे पहला ये फ़र्क करना चाहूँगा कि चिंता सभी को होती है थोड़ी बहुत मात्रा में, लेकिन चिंता की बीमारी हो गई इसका मतलब आपको उसके लक्षण लंबे समय तक है। हिंदी में कहावत है कि चिंता चिता के समान है, माना चिंता अंदर से जलाती है। और चिंता करने वाले लोगों की भाषा रहती है, ऐसा हुआ तो, वैसा हुआ तो, और ये थॉट्स, ये विचार जो वो क्रिएट करते हैं, उसके वजह से उनके अंदर एक कॉमन इमोशन देखा गया है, डर। अभी चिंता की बीमारी एक बहुत बड़ा सब्जेक्ट है, उसमें जनरलाइज एंग्जाइटी डिसऑर्डर हम कहते हैं कि चिंता, छोटी-छोटी बात की चिंता करते रहेंगे, और उसमें एक्सट्रीम में जब जाती है, अति में चिंता जाती है, तो उसको पैनिक अटैक कहते हैं। पैनिक माना वो व्यक्ति को लगता है कि अभी वो मरने वाला है, उसका सांस अटक गया है या दिल अटक जाएगा और अभी मर जाएगा, उसको पैनिक, ये एक्सट्रीम चिंता का रूप है। तो माइल्ड साधारण चिंता जो लंबे समय तक रहना, माना डर लगा रहना, और एक्सट्रीम चिंता, इसके बीच में बहुत सारे चिंता की बीमारी आती है। इवन किसी चीज़ से डर लगना, ये भी एक चिंता की बीमारी में आते। कई लोगों को लिफ्ट में जाने का डर रहता है कि लिफ्ट अचानक बंद पड़ जाएगी, कई लोगों को हाइट का डर रहता है, इसको हम फोबिया बोलते हैं। फिर और एक बीमारी है जो चिंता की बीमारियों में आती है, उसको हम कहते हैं ओसीडी। ओसीडी का मतलब है ऑब्सेसिव कंपल्सिव डिसऑर्डर।
माना एक विचार जो बार बार आता है, मैं उसमें का एक प्रकार बताता हूँ। कई लोगों को लगता है कि उनके हाथ गंदे हो गए, तो गंदे हो गए तो वहाँ से इन्फेक्शन जाएगा और वो बीमार पड़ जाएंगे, तो वो बार बार अपने हाथ को धोते रहेंगे। तो गंदा होने का विचार आना, इसको ऑब्सेशन कहते हैं, और कंपल्शन माना हाथ धोना बार बार, तो इसको ऑब्सेसिव कंपल्सिव डिसऑर्डर कहते हैं। अभी इसके वजह से व्यक्ति खुद भी डिस्टर्ब रहते हैं और उनके परिवार वाले भी डिस्टर्ब रहते हैं। इन सब की जड़ में डर रहता है, डर। तो चिंता की बीमारी बहुत लोगों को इस समय है। इसमें कौन सी बातें मदद करती है? तो number one, understanding and facing बहुत ज़रूरी है। जितना हम इस बीमारी को समझेंगे उतना हम इस बीमारी के ऊपर काबू पा सकते हैं। तो समझना है, सामना करना है। दूसरी बात जो इसमें बहुत मदद करते हुए है डीप ब्रीदिंग। इंस्टेंट आपको रिलैक्सेशन का अनुभव होगा जितना गहरा सांस आप लेंगे। तो इसमें अलग-अलग फार्मूला दिए हुए हैं, जैसे कि कई लोग कहते चार बोलने तक आप अंदर सांस लो, चार बोलने तक रुको, सात बोलने तक और आठ बोलने तक छोड़ो, माना प्रदीर्घ श्वास छोड़ना, इससे भी आप हल्के हो जाएंगे। वॉकिंग करना चिंता की एक बहुत अच्छा इलाज है। जर्नलिंग करना, माना अपने विचारों को लिखना या थेरेपिस्ट से बात करना, इससे भी चिंता की बीमारियां ठीक होती है। चिंता के लिए दवाइयाँ भी अवेलेबल है। जब वो डर जाता नहीं है, बार बार दिल में धड़-धड़ होता है, हाथ पैर सूखते हैं, हाथ पैर कांपने लगते हैं, मुंह सूखता है, रात को नींद नहीं आती है, तो थोड़े समय तक दवाइयों का सपोर्ट ले सकते हैं। मेडिटेशन एक बहुत अच्छा इलाज है जिससे चिंता की बीमारी को हम कंट्रोल में रख सकते हैं। तो चिंता की बीमारी इस समय बहुत बढ़ती जा रही है, इसमें कई सारे प्रकार हैं, लेकिन अगर हम संतुलित जीवन जीते, अपनी भावनाओं को व्यक्त करते हैं और समझने की कोशिश करते हैं परिस्थिति को, और मेडिटेशन करते हैं और कुछ केसेस में थेरेपिस्ट का सहयोग या दवाई लेते हैं, तो हम चिंता की बीमारी से मुक्त हो सकते हैं। अच्छा, ओम शांति।